महाराष्ट्र छत्तीसगढ़ की सीमा पर ग्राम सिरपुर स्थित महाराष्ट्र सरकार का परिवहन जांच नाका अवैध वसूली का गढ़ बन गया है। यहां से प्रतिदिन हजारों की संख्या में गुजरने वाले छोटे बड़े मालवाहक वाहनों से हर महीने लाखों रुपए की अवैध वसूली से न सिर्फ वाहन चालकों को भारी नुकसान और मानसिक तनाव से गुजरना पड़ता है।
बल्कि राज्य सरकार को भी प्रतिवर्ष करोड़ों रुपए का राजस्व घाटा उठाना पड़ रहा है। छत्तीसगढ़ की ओर से महाराष्ट्र में प्रवेश करने वाले वाहनों से अवैध रूप से 100 से 500 रुपए तक की एंट्री ली जा रही है। इसके अलावा अधिकारियों से मिलीभगत कर दलालों द्वारा ट्रांसपोर्ट होटल के नामों के कार्ड बनवाकर महीने के हिसाब से प्रति कार्ड 2500 से 3000 की दर से बेचकर वसूली की जा रही है। सुनियोजित और संगठित रूप से होने वाली इस लूट के लिए दलालों, चंद ढाबा होटलों के संचालकों और परिवहन विभाग के अधिकारियों का एक पूरा नेटवर्क बना हुआ है। मैनेजर होता है मुख्य वसूली। हर महीने लाखों रुपए की अवैध वसूली के लिए यहाँ ड्यूटी करने वाले सभी आरटीओ अपने साथ अपना एक निजी व्यक्ति रखते हैं, जिन्हें कूटनीतिक भाषा में मैनेजर कहा जाता है। एंट्री के नाम पर वाहनों से की जाने वाली सारी वसूली इन्हीं के माध्यम से होती है और सिरपुर चेक पोस्ट के दोनों ऑफिस के आगे ये दिन रात तैनात रहते हैं। एंटी करप्शन के छापों के दौरान किसी किस्म के कानूनी अड़चन से बचाने के लिए मैनेजरों को तैनात किया जाता है। बड़े ट्रेलरों से बड़ी कमाई। ओवरलोडिंग एंट्री के अलावा बड़े बड़े ट्रेलरों से भी नियमों को ताक में रखकर हजारों रुपए लेकर छोड़ने का गोरख धंधा बेरोक टोक जारी है। मुंबई, कोलकाता जैसे देश के दो प्रमुख औद्योगिक शहरों को जोड़ने वाले इस राष्ट्रीय महामार्ग पर बड़े बड़े ट्रेलरों का आवागमन नियमित रूप से होता है और सुरक्षित रूप से इनके परिवहन हेतु परिवहन विभाग द्वारा कई नियम बनाए गए हैं, जिसके द्वारा इन ट्रेलरों पर लदे सामान की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई निर्धारित होती है। लेकिन दलालों के माध्यम से हजारों रुपए लेकर इन ट्रेलरों को सिरपुर जांच नाके से छोड़ दिया जाता है। आरटीओ दलालों की मिलीभगत से जारी इस गोरख धंधे से न सिर्फ राज्य सरकार को प्रतिवर्ष करोड़ों रुपए के राजस्व की हानि होती है, बल्कि नियमों को ताक पर रखकर सड़क पर चलते ये ट्रेलर अक्सर छोटे वाहनों के लिए काल बन जाते हैं। चंद हजार रुपए की लालच के चलते हर साल महामार्ग पर होने वाली दुर्घटना और नागरिकों की मौत की जवाबदेही कौन तय करेगा, यहाँ ये प्रश्न भी उपस्थित होता है। देवरी से INBCN NEWS के लिए नवाब अरशद शेख की रिपोर्ट।